नमस्ते फ्रेंड्स आप सब कैसे हैं आई हूप आप लोग बहुत अच्छी होंगे और मैं भी अच्छी हूँ और फ्रेंड्स यह वीडियो है आज का आज यानी सेटेड़े का ही वीडियो है और दिन का सारा काम मेरा हो गया था और जो मैंने सौफा कबर कल धुया था बैबी सौफा कबर को मैं अच्छे से सौफे में बिचा दूँगी और फ्रेंड्स अभी न मौसम बहुत ज़्यादा है रात में और सुबह तो ठंडी होती है पर दिन में भी काफी ठंडा मौसम रहता है और सौफा कबर भी मैंने बिचा लिया था और साथ ही मैं कुसन को भी सेट क कर दूँगी और जो चीजे मैंने जहां से उठाएं थी बस उनको अच्छे से साफ करके रख दूँगी और सौफा कबर सैट हो गया था और हमारा रूम भी हो गया था बिलकुल तैयार और इसके बाद मैं लगा लूँगी जारू क्योंकि यह साम की जारू है तो साम की जार भी मैंने लगा ली थी और जारू लगाने के बाद मैं जट पर गई और वहां से मुठा के लाई थी कपड़े और कपड़े को भी मैं जल्दी से कर लूँगी फूल और सारे काम मैं जल्दी जल्दी करते जा रही थी क्योंकि साम भी हो रही थी और हस्वेंट के भी आने का ह पूरा था टाइम कपड़े भी फूल्ड होते जा रहे थे और हज़वेंट भी आ गए थे और पार्थ भी घर पर ही रह रहा है क्यूंकि उसको काफी सर्दी है तो इस वज़े से वह भी स्कूल भी नहीं जा रहा है और टूशन भी नहीं जा रहा है मैडिसन वगेर अब भी ले रहा है और धीरे धीरे भी ठीक हो जाएगा और हस्वेंट आ गए थे तो इसके बाद मैं किचिन में आ गई थी और मैं बना लूँगी चाय चाय मैंने बनने ही रखी थी तब ही को पार्थ बोल रहा था कि इसको थोड़ी सी भूख लग रही थे है तो मैंने चाय को साइड में बनने रख दिया था और मैं एक तरफ गैस पे बनाने लगी हूँ पॉपकॉर्न तो पॉपकॉर्न बहुत जल्दी बन जाते हैं और जो ह कुरी सी हल्दी तो जो हूँ वाले सीड़े उनको भी एड कर दूंगी और थोड़ा सा नमक भी एड़ कर देंगे ढ़र अच्छे से मिक्स करकर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसको ढग Less जिससे जो पॉपकॉन बनेंगे न तो बाहर ना किरें बरतन के तो बस पॉपकॉन भी बनते जा रहे थे और चाय भी साथ में हमारी बनती जा रही थे और पॉपकॉन हो गए थे बनकर तयार और इसकी बाद मैंने पार्थ को पॉपकॉन भी दे दिये थे पार्थ भी जब तक पॉपकॉन खा रहा था तब तक चाय भी हो गई थी बनकर तयार और हम सभी लोग बैटकर फीलिंगे चाय और चाय बनी रही थी तभी मैंने मटर को भी छील कर रख दिया था क्योंकि मैं बनाने वाली हूँ आलू मटर की सबजी चाय पहने पी ली थी और मटर मैंने चाय बनती हुए ही छील ले थी और काट लोगी मैं जल्दी सबजी सबजी भी काट लीती है और मसाले की बीवे करलूँ की तैयारी और ये आलू मटर की सबजी है बहुत ही सिंपल सबजी है जो घरों में हमारे अकसर बनती है और बहुत जल्दी बन जाती है اور कुकर में भी मैंने तेल गर्म कह लिया था और मैंने जीरे और लेसन एड़ कर दिये थे जीरे और लेसन जैसे ही भुन गए थे तो मैंने मसाला भी एड़ कर दिया था मसाले में मैंने पीसा था प्याज लेसन और जो धनिया की हरी वाले फल होते वह और ड्राइ मसाले में डाला था धनिया, पाउडर हल्दी पाउडर, लाल मिच्छ, पाउडर, नमक और थोड़ा सा गरम मसाले पर इतने ही मसाले मैंने ऐड़ करे थे और मसाले जैसे ही भूण जाएंगे तभी टमाटर को भी एड़ कर देंगे मसाला में हमेशा धीमी आज़ पर ही भूनती हूं और यही सिंपल डेली बनने वाली सबसी है और टमाटर एड हो गए थे और जैसे ही टमाटर पक जाएंगे तभी मैं उसमें मतर और आलू को भी एड कर दूंगी आलू मतर भी एड़ हो जाएंगे और मसाला हो गया था हम भून कर तयार और मैंने सबसे पहले मतर को एड़ किया था मतर मैंने थोड़ी देर मिक्स की थी और मिक्स करने के बाद थोड़ी ही देर मैं जैसे ही मसाले आटमाटर पक जाएंगे तब ही मैं आलू को भी एड़ कर द धीमियाच पर भून लिया था और मनस में पानी डाला था पानी मैंने थोड़ा सा ही डाला था क्योंकि मैं कुकर में बनाने वाली हूं सबजी और जब तक हमारी सबजी पक रही थी तब तक मैंने बरतन को भी साफ कर लिया था बरतन क्योंकि चाय के बरतन और जो पॉपकॉर् तो मैं बरतन जब भी थोड़े बहुत इखटे हो जाते हैं तो मैं फटा फट्चे ही साप कर लेती हूँ जिससे कि हमारा सिंख खाली रहता है और और बरतन धुल गए थे उसके बाद मैंने थोड़े बहुत अच्छे से क्लीनिंग कर ली थी और सब्जी हो गई थी हमारी बन कर तयार तो बस सब्जी को भी हम कुकर खोल कर देख लेंगे सब्जी हमारी बन गई थी और मैंस में हरा धनिया भी एट कर दिया था और सब्जी बनने के बाद मैं आटे की भी कर लूँगी तयारे आटब भी हमारा हो गया था तैयार और इसके बाद मैं रोटियों को भी बना लूँगी और रोटियां भी मैंने बनाने कर दी थी शुरू और जैसे ही रोटियां बन जाएंगी तो हस्वेंट और पार्थ दोनों के लिए लगा देंगी मैं खाना पहले हम लोग सब भी साथ में बैटकर खाना खाते थे और अब काफी जदा ठंड पर रही तो साथ के चकर में खाना ठंडा हो जाता है इसलिए मैं पहले पार्थ और हस्वेंट दोनों को ही खाना लगा देती थी और उसकी बाद मैं भी खा लेती हूं खाना तो बस खाना बन गया था और खाना मैंने लगा दिया था हस्वेंट और पार्थ के लिए और जैसे ही खाना हो गया तो उसके बाद मैं बरतन को भी क्लीन कर लूँगी बरतन भी मेरे क्लीन होते जा रहे थे और और बरतन दूलते जा रहे थे और पार्थ की मैंने बाटल भी रख दूंगे और बेजी टेबल की जो बासकेट थी उनमें मैं फटाफट से रख दूंगी बेजी टेबल को और पानी को भी पानी को रख दूंगी गर्म होने के लिए क्योंकि अभी पार्थ गरम पानी ही पी रहा है जब तक जो बेजी टेबल हैं उनको भी मैं बासकेट में लगा दूंगी और सबजियां भी लगती जा रही थी और पानी भी होता जा रहा था गरम बस सारे काम में करती जा रही थी और जब भर पर अकेले होते हैं तो काफी सारा काम रहता है और समय का तो कुछ पता ही नहीं चलता अफटाफट से मैंने जो बेजिटेवल थी वे बास्केट में अच्छे से रख दी थी और जैसे ही पानी गरम हो जाएगा तो पानी को भी बाटल में भर दूँगे पानी भी गरम हो गया था और पानी को मैंने बाटल में भर दिया था और इसके बाद मैं बनाऊंगी पार्थ के लिए हल्दी वाला दूद क्योंकि उसको बहुत जादा सर्दी है तो मैंने एक कप दूद लिया था और मैंने बड़े कप से लिया था लगभग है कप का साइज काफी बढ़ाता तो लगभग उसमें एक लाज दूद बन जाता है और मैंने उसमें डाली थी छे से साथ लॉंग और डाली थी आधी चुमच हल्दी और आदा चमच सॉट पाउडर बस इतनी ही चीज़े मैंने डाली थी और दूद को पकने देंगी जैसे ही दूद पक गया था तो मैंने गैस को बंद कर दिया था और उसमें गुर्ट डाल दिया था और दूद को मैंने कप में भी डाल दिया था क्यूंकि दूद को गरम गरम ही पीना है उससे ही आरा मिलता है दूद कप में डालने के बाद मैंने कार्थ को दूद दे दिया था और मैं कर लूँगी किचिन की क्लीनिंग किचिन क्लीनिंग हो जाएगी उसके बाद मैं जो दूद वाले बतन है न उनको भी दोलूँगी तो फ्रेंट सारा दिन ऐसे ही काम में निकल जाता है इस समय का कुछ भी पता नहीं चलता कि और फ्रेंट आज का वीडियो आपको कैसा लगा अगर आज का वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक शियर और सबस्क्राइब करना बिलकुल न भूले और चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सबस्क्राइब करना न भूले और आपके जो लाइक होते हैं तो उनसे मुझे बहुत ही मोटिवेशन मिलता है तो प्लीज मेरे चैनल को जरूर सबस्क्राइब कीजिए थैंक यू फॉर वाचिंग